नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। जैसे मौसम होता है, जाड़े का होता है, गर्मी का होता है, बरसात का होता है। आजकल क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो इन मौसमों में थोड़ा परिवर्तन आ जाता है। गर्मी में कब बारिश हो जाए, बारिश में कब गर्मी ज़्यादा बढ़ जाए, सर्दी कितने दिन चलेगी, कुछ भरोसा नहीं रहता। तो मौसम का हिसाब किताब थोड़ा गड़बड़ा गया है क्लाइमेट चेंज की वजह से। लेकिन मैं क्लाइमेट चेंज की बात नहीं कर रहा हूँ, मौसम की बात नहीं कर रहा हूँ। अपने देश में एक और मौसम आता है और वो मौसम है चुनावी मौसम। तो इस समय चुनावी मौसम शुरू हो गया है, तो इसमें भी लग, ऐसा लगता है कि क्लाइमेट चेंज का असर पड़ा है। क्लाइमेट कैसे चेंज हुई चुनावी मौसम की? चुनावी मौसम की क्लाइमेट चेंज हुई 2014 से, जब narendramodi प्रधानमंत्री बन गए। तब से कांग्रेस का, मैं मैं एक बात का कई बार इस्तेमाल कर चुका हूँ, फिर कर रहा हूँ कि कुतुबनुमा होता है, आप, आपको मालूम है, दिशा सूचक यंत्र होता है जो जहाज, पानी के जहाज ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कि दिशा पता चलती रहे। कांग्रेस का वो दिशा सूचक यंत्र खो गया है, तो कांग्रेस को पता नहीं चलता है। 2014 के बाद से उसकी ये स्थिति हो गई है कि चुनावी मौसम आते ही कांग्रेस में एक नया मौसम शुरू होता है और उस मौसम का नाम है पैर पर कुल्हाड़ी मारने का मौसम। तो कांग्रेस के नेता इसके लिए अलग-अलग चुनाव के समय अलग-अलग नेता तय किए जाते हैं। तय तो नहीं किए जाते होंगे, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे कोई ईश्वरीय वरदान हो या श्राप हो, पता नहीं। ये कांग्रेस के लोगों को ज़्यादा मालूम होगा, आजकल श्राप व्राप भी दे रहे हैं। तो ये वरदान है उनके लिए या श्राप है, ये तो वो बता सकते हैं। लेकिन होता ही ऐसा है कि कांग्रेस का कोई ना कोई नेता कुछ ऐसा करता है या पार्टी सामूहिक रूप से ऐसा करती है कि उससे उसका ही नुकसान हो। अब संसद का मानसून सत्र शुरू हुआ, मणिपुर का मुद्दा एकदम ज्वलंत मुद्दा था विपक्ष के सामने सत्तारूढ़ दल को घेरने का। प्रधानमंत्री narendramodi और उनकी सरकार को, राज्य सरकार को, राज्य के मुख्यमंत्री को, सबको घेरने का बहुत ही सुनहरा अवसर था। उस इतने बड़े अवसर को सिर्फ नियमों की जिद में जो है गंवा दिया कांग्रेस पार्टी ने। पूरे मानसून सत्र में एक दिन भी मणिपुर के मुद्दे पर चर्चा नहीं हो पाई। इसका नुकसान किसको हुआ? केवल राजनीतिक दृष्टि से बात कर रहा हूं मैं, अभी मणिपुर की समस्या को छोड़ दीजिए, केवल राजनीतिक महत्व के मुद्दे की दृष्टि से कह रहा हूं, नुकसान किसका हुआ? जाहिर है कि विपक्ष का हुआ। हासिल क्या हुआ? जो उन्होंने ईगो का सवाल बनाया नियम को, उसका, उसका नुकसान किसको हुआ? सरकार ने 20 से ज़्यादा विधेयक पास करा लिए, विपक्ष को क्या मिला?
ये गलती शायद काफ़ी नहीं थी कि फिर विपक्ष ने रणनीति बदली और तय किया कि हम अविश्वास प्रस्ताव लाएँगे और प्रधानमंत्री को मजबूर करेंगे कि वो आए सदन में और मणिपुर पर बोलें। पहली बात तो ये कि सत्तारूढ़ दल ने आपको मजबूर कर दिया कि आप अविश्वास प्रस्ताव लाएँ और इस ट्रैप में सत्तारूढ़ दल के आप फंस गए। ये जानते हुए फंस गए कि अगर अविश्वास प्रस्ताव आएगा तो उस पर किसी एक मुद्दे पर बात नहीं होगी, सभी मुद्दों पर बात होगी। और ये भी आप जानते थे कि इस समय देश में प्रधानमंत्री narendramodi से बढ़िया कम्युनिकेटर कोई नहीं है, तो वो जो बात बोलेंगे वो लोगों तक जाएगी, लोगों पर उसका प्रभाव पड़ेगा, उसका असर होगा और, और भारतीय जनता पार्टी को जाहिर है उसका फ़ायदा होगा। राजनीतिक फ़ायदे की बात कर रहा हूँ। ये सब जानते हुए भी विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लेकर आया। चलिए, आप अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए, आपको लगा कि ये हमारी मॉरल विक्ट्री है कि प्रधानमंत्री को बोलने पर मजबूर किया मणिपुर पर, तो प्रधानमंत्री को मणिपुर पर बोलते हुए सुनते तो उससे पहले वॉकआउट कर दिया। प्रधानमंत्री मणिपुर के मुद्दे पर आए, उससे पहले विपक्ष बहिर्गमन कर गया। ये पहली बार हुआ कि इस अविश्वास प्रस्ताव लाने वाली पार्टी सदन में मतदान के समय मौजूद ही नहीं रही। ये, ये कौन सी रणनीति थी, ये समझना बड़ा मुश्किल है। लेकिन कांग्रेस पार्टी कुछ भी कर सकती है आजकल, कुछ भी संभव है कांग्रेस पार्टी के द्वारा। इस समय जिस तरह की परिस्थिति है पार्टी के अंदर, जिस तरह के रणनीतिकार हैं, जिस तरह से राजनीतिक विषयों पर फैसले लेने वाले हैं। अब सवाल यह है कि अविश्वास प्रस्ताव लाए, ये सब जानते थे कि प्रधानमंत्री narendramodi अच्छे कम्युनिकेटर हैं, ये सब मान लिया। तो सवाल ये है कि भाई आप अविश्वास प्रस्ताव लाए तो उसकी तैयारी तो करते। अविश्वास प्रस्ताव पर बोलना है, मणिपुर आपके लिए सबसे बड़ा मुद्दा है, आपके लिए सेंट्रल फोकल पॉइंट है मणिपुर। और राहुल गांधी बोलने को खड़े हुए तो उन्होंने शुरुआत की अपने भारत जोड़ो यात्रा से। अब आप इसी, इसीलिए कह रहा हूँ कि ये दिशा सूचक यंत्र इस पार्टी का जो है वो कहीं खो गया है, उसको मालूम नहीं है कि उसको किस दिशा में जाना है। तो जहाज को कभी दाएँ मोड़ रहे हैं, कभी बाएँ मोड़ रहे हैं, कभी सीधे चल रहे हैं, कभी उल्टा चल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है किधर चल रहा है। इतना ही काफ़ी नहीं था, ये तो संसद के मानसून सत्र में हुआ। कांग्रेस की कोशिश जो है अपने पैर पर कैसे कुल्हाड़ी मारी जाए, इसकी लगातार जारी है। अभी दो तीन दिन पहले राहुल गांधी के बड़े करीबी कांग्रेस के रणनीतिकारों में से एक रणदीप सिंह सुरजेवाला हरियाणा के रहने वाले हैं, हरियाणा के नेता हैं।
पिछला विधानसभा चुनाव हार गए थे, उसके बाद बाई इलेक्शन हुआ, वो भी लड़ गए, पता चला जमानत जब्त हो गई। तब से उनको बहुत कष्ट है। उनको कष्ट पार्टी से नहीं है, उनको कष्ट जो है अपने अपने विरोधियों से, पार्टी के अंदर विरोधी, पार्टी में हरियाणा में स्पष्ट रूप से दो खेमे हैं। एक पिता पुत्र का भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा का है, दूसरी तरफ सुरजेवाला है, किरण चौधरी हैं और शैलजा है। लेकिन ये पार्टी के अंदर की बात छोड़ दीजिए, उन्होंने कैथल में एक जनसभा में बोलते हुए कहा कि जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया वो सब राक्षसी प्रवृत्ति के लोग हैं। अब आप देखिए फ्रस्ट्रेशन का लेवल देखिए, वो उन, उनकी निराशा का, उनकी हताशा का स्तर देखिए कि अब वो पार्टी के अंदर के विरोधियों को छोड़िए, पार्टी के बाहर जो विपक्षी दल है यानी सत्तारूढ़ दल है उसका विरोध, आलोचना, निंदा छोड़िए, अब वो सीधे सीधे मतदाता को दोष देने लगे। उनको, उन, उनके हिसाब से उनको समझ में आया गया है कि समस्या की जड़ क्या है। समस्या की जड़ ये मतदाता है। ये राक्षसी प्रवृत्ति वाले मतदाता जो है वो कांग्रेस पार्टी को जीतने नहीं दे रहे हैं और सुरजेवाला जी की तो जमानत जब्त करवा दे रहे हैं। तो ये, ये कौन सी सोच, किस सोच से ऐसी बातें निकलती हैं? इसके बाद ये आप उम्मीद करेंगे, उसे उसी मतदाता वर्ग से अपील करेंगे कि आपको वोट दे, जिस मतदाता ने कम से कम आपको लोकसभा में तिरपन सीटें दी हैं, आप उस मतदाता को इस तरह से कोस रहे हैं और इतने तक नहीं रुके, बोले कि मैं श्राप देता हूं। भाई ठीक है, हरियाणा ऋषि मुनियों की धरती है, लेकिन आप कौन से ऋषि मुनि हैं? कौन सा ऐसा तप तपस्या की है आपने कि आपको श्राप देने की शक्ति मिल गई है? और श्राप देने की शक्ति हो जिसके पास होती है उसके पास वरदान देने की भी होती है। तो एक वरदान अपने लिए ले लिया होता, चलिए आप स्वार्थी नहीं, अपने लिए नहीं लिया, राहुल जी के लिए ले लिया होता, अमेठी जितवा दिया होता उनको, तब तो आप ही रणनीतिकार थे, सर्वे सर्वा थे। तो देखिए इस तरह की गलतियां कांग्रेस पार्टी चुनाव से पहले करती रहती है। कभी मणिशंकर अय्यर होते हैं, कभी दिग्विजय सिंह होते हैं, कभी कोई और नेता होता है। इस बार सुरजेवाला बने हैं तो सुरजेवाला ने ये किया तो कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने कहा कि मैं क्यों पीछे रहूंगा। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस का समारोह और कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष उस समारोह में शामिल नहीं हुआ। क्या बहाना किया? पहले कहा गया उनकी ओर से नहीं, पार्टी की ओर से कहा गया कि उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। ये तो बात समझ में आ सकती है, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, स्वास्थ्य की बात नहीं है, वहाँ प्रोटोकॉल बड़ा लंबा है। यानी प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी ऐसी होती है कि जब तक वो चले न जाएं तब तक और कोई जा नहीं सकता। तो ये प्रोटोकॉल पहली बार बना है क्या?
जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे तब ये प्रोटोकॉल नहीं था क्या? तब आप नहीं जाते थे क्या? या कम से कम और मनमोहन सिंह की बात छोड़ दीजिए, पिछले साल बल्कि पिछले कार्यकाल में आप पहले वो लोकसभा में कांग्रेस पार्टी के नेता थे, अब राज्यसभा में विपक्षी दल के नेता हैं, तो प्रोटोकॉल में आपका भी नंबर ऊपर आता है। लेकिन उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के बाद फिर जो है रक्षा मंत्री जाएंगे, फिर गृह मंत्री जाएंगे, तब जा सकते थे हम। तो क्या जल्दी थी? जल्दी ये थी कि पार्टी दफ्तर में ध्वजारोहण करना था। आप संदेश क्या दे रहे हैं इस बात के जरिए? इस बात के जरिए आप संदेश दे रहे हैं कि आपके लिए देश से बड़ा दल है। ये राष्ट्रीय समारोह है, ये बीजेपी का समारोह 15 अगस्त नहीं है, ये narendramodi का समारोह नहीं है, ये प्रधानमंत्री का भी समारोह नहीं है, ये पूरे राष्ट्र का समारोह है। इस दिन हमको आज़ादी मिली थी, स्वतंत्रता मिली थी, उसका समारोह है, उसकी खुशी मना रहे हैं। उसमें आप शामिल होने की बजाय आपने प्रेफर किया पार्टी दफ्तर में ध्वजारोहण। तो आपकी प्राथमिकता बड़ी स्पष्ट हो गई कि आपको देश और पार्टी में से किसी एक को चुनने का मौका आएगा तो आप पार्टी को चुनेंगे। यही फर्क है मोदी और उनके विरोधियों में। मोदी के लिए देश पहले है, दल बाद में है। उनकी पार्टी का जनसंघ के समय से ये नारा रहा है, दल से पहले देश। और खड़गे जी ने जो जो किया है वो मेरी नज़र में अक्षम्य है। ये देखिए, कांग्रेस बीजेपी का झगड़ा, तू तू मैं मैं, परस्पर विरोधी बयान, ये सब चलते रहेंगे, लेकिन किसी राष्ट्रीय पर्व के दिन आप इस तरह का आचरण कैसे कर सकते हैं? और उस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष जो ये दावा करती है कि उसकी, उसके पास लिगेसी है आज़ादी के आंदोलन की, आज़ादी के आंदोलन में उस पार्टी ने हिस्सा लिया, उसने आज़ादी दिलाई देश को, जो ये दावा करती है उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वतंत्रता दिवस पर जो सबसे बड़ा समारोह हो रहा, राष्ट्रीय समारोह हो रहा, जो उन्नीस सौ सैंतालीस से अनवरत हो रहा है, उस समारोह में जाने से आप मना कर देते हैं। तो ये जो कांग्रेस की बीमारी है वो, वो कुछ संक्रामक होती जा रही है, फैलती जा रही है। अभी तो लोकसभा चुनाव अगले साल अप्रैल मई में है, तब तक कौन नेता क्या-क्या बोलेगा, क्या कहेगा। एक बात बोली थी मणिशंकर अय्यर ने, उसका नुकसान आज तक कांग्रेस पार्टी उठा रही है, उसकी भरपाई नहीं कर पाई है। तो नए मणिशंकर अय्यर पैदा हो रहे हैं कांग्रेस में। तो इस तरह के आचरण से ये अगर कांग्रेस के किसी नेता को लगता है कि मतदाता खुश होता है, देश के लोग खुश होते हैं, तो ये गलतफहमी दूर जितनी जल्दी कर लें उतना अच्छा है। इस तरह का आचरण लोग कतई पसंद नहीं करते। आप चुनाव हार जाएंगे तो मतदाता पर दोषारोपण करेंगे। जो मतदाता आपको जिता रहा था, सत्ता में ला रहा था जब, तब वो देवता था, आपको हरा दिया तो वो राक्षसी प्रवृत्ति का हो गया। ये, ये सोच कहाँ से लाती है कांग्रेस पार्टी, उसके नेता ले आते हैं, ये, ये समझ के बाहर है।
ये कोई भी सार्वजनिक जीवन में, खासतौर से चुनावी राजनीति में रहने वाला कोई नेता इस तरह की बात मतदाता के खिलाफ कैसे बोल सकता है? लेकिन कैसे बोल सकता है कि सवाल तो चला गया पीछे। अब तो यह है कि बोला और उस पर कोई अभी तक माफ़ी नहीं मांगी है, कोई अफसोस नहीं जाहिर किया है, न तो खुद रणदीप सिंह सुरजेवाला ने, न ही उनकी पार्टी ने। एक्शन वैक्शन की तो बात ही भूल जाइए कि ऐसी बातों पर कोई एक्शन होगा, क्योंकि पार्टी भी अंदर खाने शायद ऐसा मानती है, उसको भी ऐसा लगता है ये सारी गलती ये इन मतदाताओं की है जो मोदी को जिता रहे हैं। तो क्या करेंगे मतदाता का? कांग्रेस पार्टी को ये सवाल भी पूछना चाहिए अपने आप से। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।